हलो स्टुडेंट एसे मेजुकेशन सर्वीसेस का ओपीसेल यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है तो मैं आज बात करने जा रहा हूँ उन्हें स्टुडेंट के लिए जिनका कि मार्क्स कम है बजट भी कम है और साथ मैं उन्हें स्टुडेंट के लिए बात करूंगा जिन साथ में आप साया जनकारी दोंगा यदि आपको समझ में आए तो बहुत अच्छा है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना और यह भी बताओंगा साथ में किडोप लेना चाहिए कहा किस परिश्टिति में ड्रोप लेना चाहिए और यदि आप लोग को इससे रि मार्क्स कम है जिन स्टुडेंट को और उनको सिर्फ और सिर्फ गवर्मेंट चाहिए और उनको इंडिया के बाहर नहीं जाना चाहते हैं तो वैसे से मैं अच्छी लगन और मेहनत के साथ study करूंगा ताकि नेक्स्ट यह आपको government college मिल जाएगा नेक्स्ट पॉइंट है जिनका budget सही है लेकिन उनका marks भी कम है लेकिन यदि उस student को जिनका की marks तो कम है लेकिन budget सही है budget है काफी तो आप admission ले ले यदि आपका attempt ज्यादा है ज्यादा बार आप जो हैं से उसमय बात करता है लोग budget है कि लेना नहीं चाहते हैं तो उनके लिए एक और एक मात्र abroad है या फिर और एक प्रोडmot चाहते हैं तो अपना तैयारी कर ले एक ब्रोड में study के लिए अपनवन बना ले क्योंकि abroad में सारेष्टी सारे अविर्व सही नहीं है क्योंकि वहाँ पर क्या होता है बहुत सार ऐसे कंट्ली है जहां कि एजुकेशन अच्छी नहीं है क्वाजिटी वाइज अच्छी वीक होती है साथ में गैदरिंग भी होती है तो ए सब चीश से बच के जाँच पर रखके तभी एडमिशन ले नहीं तो आपको बहुत ही बड़ा धोका हो सकता है और साथ में मैं तो जहां तक कहूँगा कि अगर उनस्टिवेन को जिनका बजट सही है मार्ग्स कम है तो इंडिया को ही पकड़े इंडिया से बाहर जाना कोई खास काविल ये तारीफ नहीं है इंडिया में कॉलेज अच्छे से अच्छे हैं लेकिन आपके पास मार्ग्स स सकते हैं इंडिया में और बजट सही है तो और दूसरी बात यह भी आपका प्रोस्ति देश नेपाल बंगला देश इक्रेंज जोर्जिया फिलिंग पीस बहुत सारे कंट्री है चाइना ही वेसे तो आप यहां पर भी जाके एजुकेशन ले सकते हैं लेकिन सारे कंट्री सह ही नहीं है यह भी आपको जाच प्रक कहीं एडिमीशन लेने में काबिल्य तारीफ होगी नहीं तो आपको पश्टाने के अलावा दूसरा कोई मौका नहीं रहेगा सोच समझ के काम कीजिए एडिमीशन तो ले लेते हैं लोग लेकिन आपको चार सल पांच सल जब बरबाद हो जाता है और साथ में जब उस डिगरी का कोई मतलब नहीं होता है तो समझे कि आपके पैर से जमीख हिसक जाती है आपको पता ही नहीं चलेगा आप कहां हो और साथ में पैरंस को भी पता नहीं चलता है कि यह मेरा बच्चा क्या किया या मैं क्या कर दिया बच्चे के ताकि आपकी जो एजुकेशन की कुझी है वो अपने पास रखके करना है यह नहीं कि किसी के बहकावे में या किसी को बोलने पे कहीं भी चले जाए तो दोस्तों मैं यही बताना चाह रहा था इस वीडियो में और उन्हीं श्टुएट को लेना सही है जिनके पास कैपिसीटी है ताकत है जजबा है कि next year अच्छा कर सकते हैं और वैसे श्टुएट जिनके पास ऐसा काबिल यह नहीं है उनके पास ऐसा धहर यह नहीं है कि वो next year अच्छा कर सकते हैं तो वो अपने आपको सकता है नेक्सक्ति वार अच्छा माक्स आया तो पिछले बार अच्छा ही नहीं आएगा अगर इसुले भार खराब आया तो हो सकता है पहले काम करें किसी के कहने यहां मत Katherine परबाद होंगे पूरे दीन बरबाद होंगे आप पता चलेगा एडमिशन भी नहीं कहीं हुआ और लास्ट में फिर आप वही जनेरल कमपटिशन के त्यारी में लग जाएंगे तो बस आज के वीडियो में इतना ही था दोस्तों यदि आपको ये वीडियो प्रसंदा है तो लाइक जरूर कीजिए साथ वे सेर भी कीजिए उना च्टुएंट के पास जो अभी भी कंफ्यूज हैं और सब्सक्राइब का बटन दबाया ताकि आपको हमेशा कितरा लेटेस अपडेट धाइक तो